दोस्तों, अगर आप एक jio air fiber यूज़र है और आप ये चेक नहीं कर पा रही कि आपकी एयर फाइबर के साथ कितना डिवाइस जो है यहाँ पर कनेक्ट है, तो आज की इस वीडियो में आपको दिखाऊंगा कि किस तरीके से आपको ये चेक करना है, ठीक है। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, यहाँ पर मैंने माई जियो एप्लीकेशन जो है इसको ओपन किया और यहाँ पर मैं air fiber की सेटिंग पर आ चुका हूँ। यहाँ पर मैं कनेक्टेड डिवाइस पर क्लिक करता हूं तो यहां पर आप देखेंगे यहां पर कोई भी डिवाइस देखने को नहीं मिल रहा है कि मेरे air fiber ke sath connect है, ठीक है। बट यहां पर कम से कम 10 से 15 डिवाइस जो है वो कनेक्ट है, लेकिन यहां पर एक डिवाइस भी यहां पर शो नहीं हो रहा है, ठीक है। काफ़ी सारे समय पर क्या होता है कि काफ़ी सारे दोस्त जो है यहाँ पर हमारा जो air fiber है इसको यूज़ करते हैं चुप चुप कर, लेकिन हमको पता नहीं चलता है कि हमारा जो air fiber है वो कोई यूज़ कर रहा है कि नहीं, ठीक है। तो अगर आपके डिवाइस पर ये शो नहीं हो रहा है तो आपको किस तरीके से शो करवाना है वो मैं आपको बता देता हूँ। आपको यहाँ से बैक करना है और आपको जाना है अपनी प्ले स्टोर के अंदर, ठीक है। प्ले स्टोर पर जाने के बाद में यहाँ पर आपको सर्च करना है माई जियो, ठीक है। सिंपल आपको यहाँ पर टाइप करना है माई जियो, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो यहाँ से आपका जो माई जियो एप्लीकेशन है यहाँ पर अपडेट मांग रहा होगा, तो यहाँ से आपको अपडेट कर लेना है, ठीक है। काफ़ी सारे समय पर क्या होता है कि यहाँ पर आपका जो एप्लीकेशन है ये अपडेटेड नहीं होता है, जिसके चलते यहाँ पर आपका डिवाइस जो है वो शो नहीं होता है, ठीक है। तो यहाँ पर मेरा माई जियो एप्लीकेशन जो है ये अपडेट हो चुका है, तो यहाँ से मैं इसको ओपन करता हूँ। तो जैसे यहाँ पर आपका माई जियो एप्लीकेशन ओपन हो जाता है, इसके बाद में यहाँ पर आपको मोर पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा एक्सप्लोर फाइबर, ठीक है। आपको इस पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपके सामने ये पेज आएगा, यहाँ पर आपको स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कनेक्टेड डिवाइस, आपको इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको कुछ टाइम वेट करना है और इसके बाद में यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा कि आपके air fiber ke sath कितना डिवाइस जो है वो कनेक्टेड है, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरे air fiber ke sath चार डिवाइस जो है वो अभी एक्टिव है, यानी कि ये चार डिवाइस जो है मेरे air fiber की जो वाईफाई है इस वाईफाई से अभी यूज़ हो रहा है, ठीक है। तो अगर आपके फाइबर के साथ ज़्यादा डिवाइस जो है वो एक्टिव है तो इस सिचुएशन में आपको करना क्या है, आपका जो पासवर्ड है उस पासवर्ड को आपको चेंज कर लेना है। अगर आप पासवर्ड को यहाँ से चेंज कर लेंगे तो जितना डिवाइस आपके air fiber ke sath connect है वो सभी डिवाइस जो है यहाँ से डिस्कनेक्ट हो जाएगा, ठीक है।